हेलो एबरिवन मैं हूँ तृपती तृपती की दुनिया में आप सभी का स्वागत है दोस्तों आज मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ प्याज के पकोड़े जी हाँ आपने बिल्कुल ठीक सुना तो चली चलते किचन में सबसे पहले प्याज के पकोड़े बनाने के तो फ्रेंज इस तरीके से जब आप प्याज के पकोड़े बनाएंगे तो एकदम मार्किट स्टाइल बनेंगे और यह मैंने डाल दिया है सूजी तो सब चीज मैं दो दो चमच के अकोडिंग डाल रही हूँ दो चमच बेसन दो चमच चावल काट और दो चमच ही सूजी औ अच्छा सब्सकारे रहा है इसमेंmekे नहीं करीं इन सब को अच्छी से मिक्स करें ड़र टा попроб एक अच्छा से पानी दाल कर लेंगे आप चाहें तो सबस्क्र केहरा हैाईं कर सकते हैं इसमें मैं हाल्तों किस्तमाल कर रही हूँ हुर अब मैं आपधों करजियाएं प्यास तो टेल को अच्छे से गरम कर लिया है और अब हम इसमें सारे प्यास के पकोड़े तल लेंगे तो यह देखिए कुछ इस तरीके से कोट होना चाहिए बेसन में कि बिल्कुल भी फैले नहीं और यह बिल्कुल मार्केट स्टायल आपके बनेंगे प्यास के पकोड़े जैसे आप थेले में खाते हैं या फिर आप रिस्टरंट वगएरा में मंगा के खाते हैं तो कुछ इस तरीके से आपके प्यास के पकोड़े रेडी हो जाएंगे तो यह देखिए फटफट इस तरीके से आपको दोनों साइट से इन्हें अच्छे से डीफ्राई कर लेना है और इन्हे आप चाय के संग इंज्वाइ कर सकते हैं या आपके घर में कोई गेस्ट आते हैं तो आप उन्हें भी सेर्फ करके खिला सकते हैं फ्रेंस प्यास के पकोड़े बहुत ही जादा यमी बनते हैं मेरे पती देव को बहुत जादा पसंद है इसलिए मैं अक्सर उनके लिए प्य मैंने सोचा सबसे पहले आप लोगों के साथ भी शियर करूं और क्यों ना आप लोग भी इस तरीके से प्यास के पकोड़े बनाएं और अपना फीड़ बैक हमारे साथ जरूर शेयर करें तो देखिए दोस्तों प्यास के पकोड़े हमारे तल गये हैं ने निकाल लेते हैं में तो अगर आपको हमारे बनाएं वे प्यास के पकोड़े पसंद आते हैं तो आप हमारे चैनल को करेगा फ्री में सब्सक्राइब वीडियो को करेगा लाइक कमेंट और शेयर तब तक लिए बाबाई